Hey guys it's me Ansh और अगर आप लोग इंडिया में यूज़ करते हो कोई सा भी वन प्लस का डिवाइस तो आप लोगों को वन प्लस के डिवाइसेस के अंदर एक काफ़ी ज़्यादा इसेंशियल अपडेट है जो रोल आउट हो रहा है और उसके बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर सकते हो। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। जो इसेंशियल अपडेट है ये हमें निकल के आता है Oneplus Launcher के अंदर। अब आप लोगों को पता है जो Oneplus Launcher है वो वन प्लस का काफ़ी ज़्यादा इसेंशियल लॉन्चर है, जिसके अंदर जो अपडेट आते हैं आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल अपडेट्स होते हैं। तो इसको अभी तक मैंने भी अपडेट नहीं करा तो मैं भी इसको अपडेट कर देता हूँ। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अबाउट दिस ऐप, यहाँ पे इसके जनरल बग फिक्सेस हैं और इसके अंदर जो व्हाट्स न्यू के अंदर है उसके अंदर ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं करे गए हैं। इसके अंदर जो बग फिक्सेस थे ना, हमें इसके लॉन्चर के अंदर Oneplus Launcher के अंदर हमें यहाँ पे जितनी भी एक्टिविटीज़ देखने को मिलती थी अनवांटेड एक्टिविटीज़, एंड यहाँ पे जितना भी हमारा डिवाइस लैग कर रहा था एंड बाकी सब चीज़ें थी, सब चीज़ें वन प्लस ने अब इस अपडेट के साथ फिक्स कर दी। लाइक आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो जेस्चर नेविगेशन है वो इतने अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है एंड बाकी सब चीज़ें भी। तो ये सब चीज़ें आप लोगों की जो डिवाइस के अंदर थी, Oneplus Launcher के अंदर बग्स आ रहे थे, वो सब वन प्लस ने इस अपडेट के बाद क्लियर कर दिया। एंड ये जो अपडेट है आप लोगों के डिवाइस में काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल अपडेट है। इस अपडेट की अगर हम लोग साइज़ एंड वर्जन की बात करें तो 5.1.8 का ये अपडेट है। अपडेट का वर्जन निकल के आता है 5.1.8 और ये जुलाई जून 30 को अपडेट हो गया था और इसका जो टोटल साइज़ है वो निकल के आता है 43.32 MB, है ना। तो ये वाला आप लोगों को ज़रूर से अपडेट कर लेना चाहिए। और जो ऐप परमिशंस हैं वो ऐप आप लोगों की कुछ इस टाइप की ये परमिशंस मांगता है, तो अगर आप लोग चाहो तो उनको दे सकते हो, नहीं चाहो तो मत दो। तो ये कुछ अपडेट है। इस अपडेट को आप लोगों ने अगर अभी तक नहीं करा था तो जाओ और जाके कर लो। और यहाँ पे आप लोगों को और भी ज़्यादा एसेंशियल अपडेट्स देखने को मिलते हैं वन प्लस की तरफ से, तो आप लोग वन प्लस को उसके आप लोग प्ले स्टोर पे जाके फॉलो ज़रूर से कर सकते हो। और मेरे पास यही इन्फॉर्मेशन थी वन प्लस के न्यू अपडेट के साथ। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर सकते हो और इसी टाइप की मैं रेगुलर और वीडियोज़ भी लाता रहूँगा, तो चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले bye and see you all guys in our very next video.